शनिवार की रात बस काली मिर्च के पाँच दाने बड़े से बड़ा दुश्मन भी घुटने टेक देगा। दोस्तों, जीवन में कभी-कभी अपने ही शत्रु हो जाते हैं और पड़ोसी तो होते ही हैं। अब ऐसा नहीं है कि हर कोई शत्रु है, अपने भी होते हैं, अच्छे भी होते हैं, पर अधिकतर लोग जलन ही रखते हैं आपके करियर से, आपके कामयाबी से, आपके पर्सनालिटी से, आपके खुशहाल जीवन से। जलने वालों को टॉपिक नहीं चाहिए, बस वो जलते ही रहते हैं। कभी-कभी तो इतना ज़्यादा वो परेशान करते हैं कि आप हार जाते हैं। अब ऐसे में क्या करें कि सब कुछ बेहतर हो जाए, क्या करें कि सब कुछ ठीक हो जाए। आज हम काली मिर्च की बात करेंगे। देखिए, काली मिर्च अगर हम ज्योतिष की माने तो इससे बहुत सारे प्रयोग किए जाते हैं, टोटके किए जाते हैं। बहुत सिंपल सी चीज़ है काली मिर्च, आपके किचन में होगी और अधिकतर लोग काली मिर्च को अपने घर में रखते हैं। अगर भोजन में इसका प्रयोग करें तो आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है, नकारात्मक शक्तियाँ दूर रहती हैं, घर में सुख और अच्छे वातावरण का प्रवेश होता है, भाग्य को बदल कर रख देता है ये काली मिर्च। मान्यता है कि आपके ऊपर शनिदेव की साढ़े साती ढैया परेशान ज़्यादा करे आपको, तब शनिवार के दिन काले कपड़े में थोड़ी सी काली मिर्च और कुछ सिक्के अगर काले धागे के सहारे बांधकर किसी को दान कर दें या पीपल के नीचे रख दें या किसी मंदिर के सीढ़ी पे रख दें तो शनिदेव के प्रकोप से मिल मुक्ति मिलती है। तो ये थे कुछ सिंपल से प्रयोग, इसको आप कर सकते हैं। रोजी रोजगार की समस्या भी दूर होगी और जीवन में बहुत सारी परेशानियों से बाहर निकल आएंगे। कई बार क्या होता है कि आप दिन ब दिन उलझते चले जाते हैं, किसी न किसी चीज़ में, कभी बीमारियों में परेशान कर देती है तो कभी धन की समस्याएं, कभी पारिवारिक टेंशन, बहुत तरह के जीवन में टेंशन होते हैं। तब क्या करेंगे? बहुत सिंपल सा काम करना है। शनिवार के शाम काली मिर्च के आप पांच दाने ले लें। शनिवार की रात को आप शाम हो या फिर रात में, यानी कि समय कर सकते हैं, लेकिन कुछ अंधेरा हो जाए, यानी कि सूर्यास्त के बाद ही आपको ये उपाय करना है। तो शनिवार की रात पांच काली मिर्च ले लें। अब इसको आप अपने सर से सात बार उल्टे बार ले घर में ही, फिर इसे किसी चीज़ में रखकर आप किसी ऐसे स्थान पर खड़े हो जाइए, चले जाइए जहाँ पर चौराहा हो और जहाँ पर लोग यानी कि आपको रोके ना, टोके ना, देखे ना, लेकिन ज़्यादा सुनसान जगह पर मत जाइएगा। और आप पूर्व दिशा की ओर मुख करके खड़े हो जाइए। एक एक करके चार काली मिर्च चारों दिशाओं में फेंक दें अपनी मनोकामना बोलते हुए। पांचवी काली मिर्च आपको आसमान के ऊपर, यानी कि ऊपर आसमान के ऊपर फेंक देना है और पीछे मुड़कर मत देखेगा। आप सीधे चले आइए घर में। आकस्मिक धन का लाभ होगा और जीवन की बहुत सारी परेशानियों से आप बाहर निकल पाएंगे।
तो आज हम शत्रु मुक्ति के लिए एक छोटा सा प्रयोग बताएँगे, बहुत सिंपल है। देखिए, काली मिर्च आपको लेने हैं सात, यानी कि काली मिर्च आपको ले सात ले लें, पाँच ले लें, या फिर जितने शत्रु हैं उतने ले लीजिएगा आप काली मिर्च। मान लीजिए अगर शत्रु ज़्यादा परेशान करे, अपने हो या फिर पराए हो, कोई भी हो, शत्रु तो शत्रु हो, एक हो या फिर ज़्यादा हो, सबका नाम ले लीजिए। आपको ये पांच काली मिर्च लेनी है। अब इसको किसी भारी वस्त्र से दबाकर इसको थोड़ा सा कूच लें, महीन कर लें, पाउडर बना लें। जो मार्केट में मिलता है उसको मत लीजिएगा, आपको मार्केट से साबुत काली मिर्च लेकर आना है और किसी भारी वस्त्र से अपने घर पर ही दबा के महीन कर लें। अब इसको गाय के कच्चे दूध में मिलाकर किसी भी शनिवार या सोमवार के दिन जाकर शिवलिंग पर अर्पित कर दें। भगवान शिव से प्रार्थना करें, शत्रुओं से मुक्ति दिलाइए। यकीन मानिए शत्रु शांत हो जाएंगे। तीन शनिवार आप लगातार ऐसा करिए, आपको लाभ होगा। नकारात्मक ऊर्जाएं भी दूर होंगी और घर में शत्रुओं से भी परेशानी नहीं होगी। मान लीजिए कि ज़्यादा शत्रु परेशान कर रहे हैं या फिर आपको नकारात्मक ऊर्जाएं ज़्यादा बढ़ गई है, जीवन में टेंशन बढ़ गए हैं, परेशानियां बढ़ गई है, तब एक सिंपल सा प्रयोग करें। बहुत सिंपल सा है, आपको उलझनों को दूर करेगा, शत्रुओं को शांत रखेगा। आपके जीवन में अगर कहीं कोई रास्ता नहीं मिल पा रहा है, आपको लगता है जैसे दिशा भटक गए हैं या फिर आपको लगता है जैसे लक्ष्य से भटक रहे हैं, चाह कर भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं, तब एक सिंपल सा काम कीजिए। आपको क्या करना है कि किसी कागज़ में थोड़े से आपको काली मिर्च लेना है, शत्रुओं का नाम लिख लीजिएगा कागज़ पर और उसी कागज़ पर काली मिर्च लेनी है और पीपल के वृक्ष के पास लेकर जाइए और वहीं पर जड़ पे फेंक दें, सर से तीन बार उल्टे बार के शत्रुओं का नाम लेकर, तो हर मुश्किलों से, हर परेशानी से मुक्ति मिलेगी। आपके घर में अगर कोई अस्वस्थ बीमार है तो उसके सर से तीन बार उल्टे बार के पांच काली मिर्च लें, तीन बार उल्टे बार के अपने घर के मुख्य दरवाजे के बाईं ओर फेंक दें, तो आपके घर में निगेटिविटी दूर होगी और स्वास्थ्य में लाभ होगा। या फिर आपको लगता है जैसे घर में बहुत सारी एनर्जी यानी कि गलत एनर्जी भर गई है, तो फिर आप काली मिर्च ले लें, थोड़ा सा आप यानी कि उसमें जल डाल लें, गंगा जल पूरे घर में छिड़काव करें और फिर आप इस काली मिर्च को अपने घर के मुख्य दरवाजे की बाईं ओर फेंक दें, तो घर से निगेटिविटी दूर होगी। काली मिर्च बहुत यानी कि इसके प्रयोग से हर मुश्किलों से दूर में मुक्ति मिलेगी और शनिदेव की कृपा बरसेगी, शनिदेव प्रसन्न होंगे। दोस्तों, काली मिर्च का ये प्रयोग जरूर करिए शत्रुओं से मुक्ति पाने के लिए। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।